हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद कर रहा हूँ सब लोग ठीक होंगे। तो Geography और Environment के इस Current Affairs की सीरीज़ में आगे अब हम लोग बढ़ने वाले हैं, जिसमें आज ये टेंथ पार्ट होगा। इसकी ये पूरी प्लेलिस्ट बनी हुई है पिछले एक साल के Current Affairs पर। आप काम के जितने भी Current Affairs हैं उनको ज़रूर एक बार देख लीजिएगा। तो आज हम लोग बहुत ही इंपॉर्टेंट महत्वपूर्ण इसमें डिस्कशन करेंगे, जैसे इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशंस के बारे में पढ़ेंगे, उसके उससे रिलेटेड कुछ कमिटीज़ हैं, Environment कमेटी है और उससे रिलेटेड कुछ आ, आ, मतलब पोल्यूशन से संबंधित, स्पेशली जो ओशन से रिलेटेड पोल्यूशन होते हैं, स्पेशल जो शिप से हो रहे होते हैं, जैसे मार्पोल वगैरह, ऐसे कन्वेंशंस के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। पता होना चाहिए हमें, ये साल भर कुछ ना कुछ न्यूज़ में थी, इसलिए इनको हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। सी स्नॉट क्या होता है और भी ऐसी चीज़ें हैं जो बहुत ही आज आपको एंड तक बने रहिएगा और नोट डाउन कर लेना कुछ कीवर्ड्स बहुत ही महत्वपूर्ण होंगे ये, ठीक है। सो, इसके साथ साथ Unacademy पर मेरा Iconic एक बैच जो है वो आ रहा है, जहाँ पर जो है आप कंप्लीट यूपीएससी की तैयारी कर सकते हैं और भी एजुकेटर्स के साथ। और इस Iconic Batch में जो है 30 अप्रैल तक आप लोग जो है Enrollment ले सकते हैं। और इस बैच की खास बात होगी जहाँ पर आप महीने में कुछ जो है Online Guidance session भी मेरे आप लोगों के लिए अवेलेबल रहेंगे। You can use the code SGYTLIVE for the subscription, इससे आपको डिस्काउंट जो है वो मिल जाएगा। इसके साथ साथ जो है नए बैचेस भी रिसेंटली प्रारंभ हुए हैं। अब बात करेंगे हम लोग सी स्नॉट के बारे में। सी स्नॉट क्या होता है, सबसे पहला आज का टॉपिक हम लोगों का। और ये अचानक न्यूज़ में आ गया था जब मेडिटरेनियन एरिया, जी हाँ, स्पेशली टर्की वाला जो क्षेत्र है, ये दिखाई दे रहा होगा आपको इस मैप में कि टर्की वाला जो एरिया है, इस टर्की वाले एरिया में जैसे ही आप लोग देखते हैं तो नो डाउट ये जो सी ऑफ मरमरा दिखाई देगा आपको यहाँ पर। अब सी ऑफ मरमरा मतलब द ब्लैक सी, ये पूरा मेडिटेरेनियन सी लगा हुआ है। तो वर्ल्ड में यदि आप मुझसे पूछोगे तो ये एरिया यहाँ पर हो जाएगा, इधर कहीं, या यूरोप वगैरह वाला जो रीजन है। तो इस रीजन में सी स्नॉट जैसी समस्या आ गई थी। अब ये सी स्नॉट क्या होता है, ये यूपीएससी में प्रीलिम्स लेवल पे चीज़ें आ सकती हैं। पहली बात तो इसकी लोकेशन समझ लीजिए कि कहाँ पर सबसे पहले आया था, तो ये सी ऑफ मरमरा टर्की के पास। अब ये है क्या, ये एक्चुअल में एक ग्रे या ग्रीन कलर की स्लज होती है। स्लज मतलब एक तरह से एल्गी जैसा ही एक आपको देखने को मिलता है। मतलब एल्गी जब न्यूट्रिएंट से ओवरलोड हो जाती है तो इस तरह का पैटर्न दिखाई देता है। आप इमेजेस में देख सकते हैं कि किनारे पर शिप्स लगी हुई हैं, ये किनारा है, ठीक है, और ये वाटर पूरा ओपन वाटर दिख रहा होगा आपको तो इनफैक्ट। और ये जो है ये शिप्स के साथ ये जो स्लज दिखाई दे रहा है पूरा, ये थोड़ा मडी पैटर्न दिख रहा है, लेकिन इसमें एल्गी, न्यूट्रिएंट्स, ये सारी चीज़ें हैं। अब देखो देखने के बाद सब कनेक्ट आ जाएगा, सब कुछ समझ में आ जाएगा कि ये है क्या, है ना। तो ध्यान रखना सी स्नॉट मतलब कोई स्पीशीज़ ऐसी वो नहीं है कि मतलब जो है कोई फिश हो, कोई मछली हो, ऐसा धीरे से वो तो प्रीलिम्स में कुछ भी बना सकते हैं वो लोग। तो अपने को थोड़ा सा ना ऑब्जर्वेशन करके रखना है कि भैया एक ये ऐसी ग्रे और ग्रीन स्लज है, मतलब एक तरह से थोड़ा सा दलदली जैसा पूरा पैटर्न बन जाता है और इसका मतलब मतलब जो एल्गी और एल्गी वगैरह ज़्यादातर डेवलप हो जाती है, शैवाल जिसको हम कह सकते हैं। अब ये डेवलप होना इसका मतलब क्या है, तो इसको हम मान सकते हैं कि वहाँ का जो मरीन इकोसिस्टम है, जो पूरा जलीय जितना भी पारिस्थितिक तंत्र है वो डैमेज हो चुका है। जी हाँ, मतलब पोल्यूटेड हो चुका है, सिंपल सी चीज़। तो ये 2007 में सबसे पहले देखा गया था, लेकिन धीरे धीरे ये पूरे मेडिटेरेनियन रीजन में आजकल जो है काफ़ी न्यूज़ में रहा है लास्ट ईयर। तो ओवरलोडिंग जब हो जाती है न्यूट्रिएंट्स की, मतलब nutrients in the sense, overloading in the sense, अब कोई पूछेगा सर न्यूट्रिएंट्स तो अच्छी बात है किसी चीज़ में जाना, लेकिन नहीं, ओवर न्यूट्रिशन सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम वाली बात होती है। इसका बेसिक हम लोग डे टू डे एग्जाम्पल देख सकते हैं। खेतों से निकलने वाला जब पानी, जितना भी फर्टिलाइज़र आपने पिछले सालों में डाला, वो पानी के साथ फर्टिलाइज़र किसी भी लेक, तालाब, झील, नदी में जाके इकट्ठा हो जाता है। तो वहीं एक जगह जब ज़्यादा इकट्ठा हो जाता है तो ओवर न्यूट्रिशन हो जाता है, तब एल्गी डेवलप हो जाती हैं। तो ऐसा यहाँ पर है कि यदि आप पोल्यूशन वगैरह सब दे रहे हैं, इंडस्ट्री का वेस्ट जा रहा है, तो वो क्या है, न्यूट्रिएंट के नाम पे ओवर हो गया बहुत ज़्यादा, और फिर काफ़ी ज़्यादा जो है अपने आप में एक तरह से वाटर पोल्यूशन और फिर सारी चीज़ें धीरे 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 इनडायरेक्टली ये पोल्यूशन को बढ़ा देती हैं। इसीलिए हम कह रहे हैं damage to the marine ecosystem, मतलब sea snot Mediterranean area, European area famous है सी स्नॉट के लिए, कंसिडरेबल इसको हम डैमेज मानते हैं मरीन इकोसिस्टम का। एल्गी का रोल है, ओवरलोडेड विद न्यूट्रिएंट्स हैं। ऐसी चार पांच बातें भी याद कर लोगे तो आपका क्वेश्चन रुकना नहीं है, ठीक है। समस्या वाली बातें तो हैं सर, बिल्कुल सही बात है, क्योंकि आफ्टर ऑल भाई ये एक्चुअल में सनलाइट को पहुंचने नहीं देता अंदर पानी तक, सनलाइट नहीं जाएगा अंदर, मरीन एक्टिविटी हो नहीं पाएगी, फोटोसिंथेसिस हो नहीं पाएगा, ऑक्सीजन डेवलप हो नहीं पाएगा, तो ओवरऑल पूरा जो फिशिंग वाला पैटर्न है वो भी कोलैप्स हो सकता है। लंबे समय तक यदि अनचेक रहा तो ये बढ़ते भी जाएगा, तो काफ़ी ज़्यादा मेजर डैमेज पहुंचा सकता है ये मरीन इकोसिस्टम को। बाकी तो जितनी भी स्पीशीज़ हैं वो सब मतलब अपने आप में पॉइजनिंग पैटर्न पे चली जाएगी कि भाई फिशेज, क्रैब्स, ऑयस्टर्स जो भी हैं, सी स्टार्स वगैरह, उनके साथ समस्या तो है। मतलब एक तरह से ये मरीन इकोसिस्टम तक तो चलो ठीक है, लेकिन ऐसे लोग जिनका जीवन ही जो है फिशरीज़ पे चल रहा है, मछली वगैरह पालन पे चल रहा है, तो वो तो मतलब लाइवलीहुड्स पर सवाल आ जाएगा, उनका जीवन यापन पे सवाल आ जाएगा सर। तो ये चीज़ें। दूसरी बात, वाटर बॉर्न डिसीजेज, इसके जस्ट रिवर्स इम्पैक्ट भी हो सकते हैं कि भैया कॉलेरा इस तरह की जो इस्तानबुल के शहर में, अब इस्तानबुल शहर घबराना मत, कहाँ गया ये, ये, ये इधर वहीं सी ऑफ मरमरा के पास। बाकी आप Geography पता है आपको कि ये ग्रीस है और यहाँ पर हम लोग एजियन सागर पढ़ते हैं, ये ब्लैक सी है। अब एजियन से ब्लैक की तरफ जाओगे तो दो रास्ते में स्ट्रेट मिलेंगी, एक जनरली आपको डार्डानेल स्ट्रेट मिलेगी, एक बॉस्फोरस स्ट्रेट मिलेगी। तो ये कई को कई बार सवाल पूछा जा सकता है कि भैया एजियन सागर से कोई व्यक्ति जाएगा तो पहले डार्डानेल स्ट्रेट, फिर मरमरा, फिर से जो है बॉस्फोरस स्ट्रेट, फिर ब्लैक सी, फिर कर्च, स्ट्रेट ऑफ कर्च। क्यों स्ट्रेट ऑफ कर्च क्यों? जैसे आप अजोव सागर में, यहाँ अजोव सागर है एक, ये मैपिंग में आप लोग पढ़ सकते हैं, तो अजोव सागर है यहाँ पर, ये क्रीमियन पेनिनसुला है भैया, यूक्रेन है, पढ़ लेना इनको इस क्षेत्र को अच्छे से, मैं आपसे अभी भी कह रहा हूँ, ठीक है।
चलिए, तो ये sea snot की स्टोरी थी। Next one is global methane pledge. भैया ग्लोबल मीथेन प्लेज का मतलब देखो, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर्स को देखोगे एनवायरनमेंट के ना, तो कुछ भी यदि बड़ी, अ, मीटिंग वगैरह होती, कॉन्फ्रेंस होती, तो उसके आए हुए रिजल्ट्स हमेशा कहीं ना कहीं एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। इस साल भी क्लाइमेट चेंज के कॉन्फ्रेंस को लेकर, अ, ग्लासगो में जो कॉन्फ्रेंस हुई थी इस साल, इन द सेंस कि जो नवंबर की बात करें लास्ट ईयर में, तो अब कुछ तो आउटकम्स निकले होंगे उस मीटिंग में। अब देखो जिन्होंने ये क्लाइमेट चेंज जिनको नहीं आता है समझ में, मैं एक मिनट में क्लियर कर देता हूँ बेसिक एक आइडिया। देखो सर क्या है, प्रयास बहुत पहले से चले जा रहे हैं, मतलब कि क्लाइमेट चेंज, ग्लोबल वार्मिंग को हम लोग रोकें, ये लगभग लगभग स्टोरी है 91-92 से। अब आज से आप देखोगे तो करीब करीब मतलब काफ़ी ज़्यादा समय हो गया है। अब जितनी बार ये लोग बैठते हैं मीटिंग में, मान लो हर साल बैठ रहे हैं, तो जितनी बार बैठेंगे वो उनके लिए ये मीटिंग का ये नंबर शुरू हो जाता है 26, 27, 25, 23, 22। तो सीओपी का मतलब हो गया जितनी बार वो लोग कॉन्फ्रेंस में बैठ रहे हैं, जितने लोग हैं, जितने देश आपसी सहमति से बैठ रहे हैं, जिन्होंने साइन किया हुआ ये सब मतलब एक तरह से आप कह सकते हो प्रोटोकॉल्स को, तो वो है सीओपी, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज, ठीक है। अब ये इस बार जहाँ बैठे थे ग्लासगो में कॉन्फ्रेंस में और बात हुई थी क्लाइमेट चेंज की, नो डाउट। एक्चुअल में थोड़ा सा हिस्टोरिकल बैकग्राउंड देखें तो ये पेरिस की कहानी से शुरू होता है, पेरिस एग्रीमेंट। हुआ क्या था कि पहले क्योटो प्रोटोकॉल था, है ना। अब क्योटो प्रोटोकॉल ये था कि मतलब आप कह सकते हैं कि भैया दुनिया को हम ये कहना चाह रहे थे कि आपको सबको अपने अपने टारगेट्स दिए जाएंगे, एटलीस्ट जो डेवलप्ड नेशन है उसके अकॉर्डिंग आपको जो है ग्लोबल वार्मिंग के जो एमिशंस हैं या जो पोल्यूशन है उसको कम करना है, पर वो टारगेट ऐसे अचीव हो नहीं पाए। पेरिस एग्रीमेंट ने थोड़ी सी थीम चेंज कर दी थी कि अब देशों को कोई टारगेट थोपे नहीं जाएंगे, आपको खुद अपने टारगेट्स लेने हैं। तो वो थोड़ा सा एक ऐसा होता है कि ओवरऑल वर्ल्ड में हर देश की एक फिर पहचान बन जाती है यदि अच्छा काम कर रहा है, तो इस नज़रिए से थोड़ा इसको शुरू किया गया था। तो ऐसे ही अब इस बार भी काफ़ी कुछ, जैसे नेट ज़ीरो आपने एमिशन वर्ड सुना होगा, इस बार का ये काफ़ी बेहतर थीम मतलब प्रचलित हो गई कि जो है नेट ज़ीरो एमिशन, कि जितना हम उत्सर्जन करेंगे वायुमंडल में उतना ही लगभग सिंक भी करा लेंगे। तो मतलब कहीं वायुमंडल में इतना प्रदूषण करने की जो स्थिति उस पर हम लोग काम करेंगे। तो ये सब सारी चीज़ें इस तरह की निकली। तो ऐसे ही इसमें ग्लोबल मीथेन प्लेज भी बात की गई, क्योंकि मीथेन भी एक ग्रीन हाउस गैस है। देखो अब ये गैस स्पेसिफिक बात करके एक एक चीज़ पे हम लोगों को काम करना पड़ेगा। तो अब एग्जाम में क्या काम की चीज़ है सर, यहाँ से ग्लोबल मीथेन प्लेज आउटकम कहाँ का है, पहली चीज़ तो ये याद रखना है अपने को। ये ग्लासगो जो क्लाइमेट चेंज रिसेंटली कॉन्फ्रेंस हुआ है वहाँ पर ये ली गई थी प्लेज, ठीक है। अब ये प्लेज लॉन्च किसके द्वारा की गई, ये एक सवाल बहुत ही मतलब मान के चलिए स्टेटमेंट मिलेगा आपको, ठीक है। तो यूएस और यूरोपियन यूनियन, ये दो, जी हाँ, इन दोनों के एक तरह से जॉइंटली एफर्ट की तरह आप इसको कह सकते हो, ठीक है। तो ग्लोबल मीथेन प्लेज आपको समझ में आएगा, यूएस एंड यू की, यू की स्टोरी है, मतलब ये यूरोपियन यूनियन की स्टोरी है, दो को थोड़ा सा याद रखना। हाँ, इनका मानना क्या है, ये प्लेज कोई चीज़ ले रहे होते तो कुछ तो इसमें टारगेट लेते होंगे ना, तो प्लेज का सिंपल मैं बता देता हूँ, ज़्यादा परेशान नहीं होना। इनका मानना ये है कि जो भी पार्टिसिपेंट्स इस प्लेज को ज्वाइन कर रहे हैं, इसमें ध्यान रखना कि हमको लगभग लगभग जो है to reduce global methane emission, methane के एमिशन को आपको कम करना है एटलीस्ट थर्टी परसेंट from 2020 levels by 2030। आने वाले 10 साल मतलब 2030 तक जो भी 2020 में था उसका आप कह सकते हो कि 30% तक की स्थिति पे उसको लेकर आना है। मतलब आप ये कह सकते हैं कि 2050 तक हम लोग point zero degree centigrade, point two, ठीक है, point two, zero point two degree centigrade global warming को जो है हम कम कर पाएंगे। तो ये आपको प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से याद रखना है, to reduce the global methane emission at least thirty percent, तीस प्रतिशत तक की कमी फ्रॉम दो हज़ार, ये बेस ईयर हो गया 2020, और कब तक करना है तो 2030 तक। अब यहाँ ना तो 2035 लिखा है ना 2040 लिखा है, ऐसा कुछ नहीं लिखा है, जो लिखा है वो ये है, ठीक है। दूसरी बात, कोई नेशनल रिडक्शन टारगेट नहीं है, ये ग्लोबल टारगेट है। तीन स्टेटमेंट तैयार रखिएगा एग्जाम में, मैं आपको अभी बता रहा हूँ। ग्लोबल मीथेन प्लेज कब लॉन्च हुआ, किसके द्वारा लॉन्च हुआ, ठीक है, और उद्देश्य क्या था, तो 30% एमिशन की बात कर रहे हैं वो, इस लेवल पर इसको लेकर आना है, रिड्यूस करना है, 2020 बेस ईयर है, 2030 तक, ठीक है। उसके बाद में कितना हम लोग लगभग लगभग वार्मिंग को कम कर पाएंगे, तो 0.2 डिग्री सेंटीग्रेड। ये एक नेशनल रिडक्शन टारगेट नहीं है, किसी एक देश को नहीं बोला गया है, ये ग्लोबल लेवल पे बात की गई। आ गई बात समझ में? कब हुआ था अनाउंसमेंट, ये अभी आपको बता दिया। ये जो यूएनएफ, यूएनएफ ट्रिपल सी जो है, United Nation Framework Convention on Climate Change, Glasgow में, इसमें, ठीक है। इससे होगा क्या, इससे होगा क्या, ये भी आ सकता है कि ये हेल्प करेगा जो टारगेट पेरिस क्लाइमेट डील, मतलब वही जो मैंने आपको बताया था शुरू में, कि सभी देशों के द्वारा बोला गया है कि हम इतने इतने जो है क्लाइमेट चेंज में अपना कंट्रीब्यूशन देने वाले हैं, तो उस कंट्रीब्यूशन को ही एक तरह से सपोर्ट कर रहा है ये, ठीक है। तो इसका कनेक्शन हिस्टोरिकल देखोगे तो पेरिस का हो गया, और ग्लासगो से शुरुआत, मीथेन को रोकना, नेशनल नहीं है ग्लोबल है, यूएस और ईयू को याद रखना, और इसके बाद जैसे ही आप आगे जाओगे तो 30% वाली जो कहानी है उसको याद रख लीजिएगा, 0.2 डिग्री सेंटीग्रेड वार्मिंग को आप कम कर पाएंगे, ठीक है। तो पुराना मत भूल जाना भैया, sea snot क्या था, मरमरा और ये सब एल्गी का पैटर्न और ग्लोबल मीथेन प्लेज किसके द्वारा ली गई क्या है। अब आता है ऐसे ही पेरिस में Ratchet mechanism, ये जिस दिन आ गया ना, आधे जो है ढूंढ रहे होंगे कि क्या आ गया एग्जाम में। उसी पेरिस एग्रीमेंट में जो मैं बोल रहा था कि नेशनली डिटरमिन्ड कंट्रीब्यूशन, हर देश का अपना कंट्रीब्यूशन डिटरमिन्ड है, मतलब कि भाई अपने आप को, आपको हर देश को बताना है कि भारत के भी टारगेट्स हैं, सबने अपने अपने टारगेट्स बताएं। इस बार भी आपने देखा होगा कि काफ़ी ज़्यादा अनाउंसमेंट हुए कि हम ये करेंगे, तो ये क्या है, देश आगे बढ़ के आ रहा है। इससे देश की छवि पर भी जो है काफ़ी ज़्यादा एक तरह से उसके बारे में मतलब प्रभाव पड़ता है कि भाई कम से कम ये देश बहुत आगे है क्लाइमेट। और आजकल का टाइम आप देखोगे ना तो ग्लोबल सिनेरियो काफ़ी चेंज हो चुका है। मतलब आपके पास कितना डिफेंस इक्विपमेंट है उससे एक बार ना देखते हुए आप कितना इन चीज़ों में पार्टिसिपेट कर रहे हैं उससे ज़्यादा मतलब देश का वर्चस्व दिखाई दे सकता है। सो, इस तरह से अपने टारगेट सेट करने थे। तो ये जो टारगेट सेट करने की विधि है, ये जो एक तरह से कैलकुलस है इसके पीछे, वो Ratchet mechanism है, ठीक है। सो, ये वर्ड याद रख लेना, कल को एग्जाम में आ जाए तो इसका याद रखना कि जो हर देश अपने टारगेट्स ले रहे हैं पेरिस एग्रीमेंट के तहत, क्लाइमेट चेंज से संबंधित है ये, ठीक है। तो इसका जो पूरा मैकेनिज्म है वो कौन सा मैकेनिज्म कहलाता है, Ratchet mechanism कहलाता है, ठीक है। बाकी ये तो एक डिवाइस होता है मैकेनिकल, उसमें हम लोग देखते हैं। बाकी ठीक है, इसका कनेक्शन थोड़ा सा आप एक दो लाइन में भी याद रखोगे तो आपका आंसर सही हो ही जाएगा। कुछ कुछ क्वेश्चन ऐसे आते हैं ना कि कभी पता ही नहीं लग पाता कि इसको क्या करो। अब मैं यहाँ पर साइक्लोन भी घुमा सकता हूँ, डिजास्टर मैनेजमेंट ले जा सकता हूँ, कहीं भी स्टेटमेंट में तो कुछ भी हो सकता है, पता है तो ठीक है, नहीं तो बैठे हैं। तो ग्रीन हाउस गैस एमिशन की बात हो रही है, हर देश के अपने टारगेट है, पेरिस एग्रीमेंट है, क्लाइमेट चेंज है, U N F triple C है, ऐसी बातें सब याद रखना इसमें, ठीक है। नेक्स्ट वन चाहूँगा कि इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन को थोड़ा सा पढ़ लीजिएगा। अभी नवंबर में भी जो है इनका एक तरह से मीटिंग हुई है। तो इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन है क्या और इसमें क्या मीटिंग हुई थी और क्या चीज़ें थी, वो थोड़ा सा हम इसमें भी ज़रा डिस्कशन कर लेते हैं, ठीक है। अब भैया ये भी एक यूनाइटेड नेशन की स्पेशलाइज्ड एजेंसी है, ऑटोनोमस एजेंसी काम करती है। मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन मतलब समझ गए होंगे कि ये ओशियन से संबंधित बातें हो रही हैं। भाई महासागरों का भी तो ध्यान रखना पड़ेगा, महासागर में चलने वाली जो जहाज़ हैं वो किस तरह का पोल्यूशन कर रही हैं उस पर कौन ध्यान देगा, ठीक है। महासागर में चलने वाले जहाज़ हैं तो उनके जहाज़ों के भी तो कुछ मापदंड होंगे, कुछ तो नियम होंगे कि पता लगे इतना बड़ा जहाज़ बना दिया कि मतलब नुकसान होगा जिस दिन तो ज़्यादा नुकसान हो जाए। तो बड़े सबके जैसे एक बिल्डिंग बनाते हैं शहर में तो उसके अपने गाइडलाइंस होती हैं, कुछ कोड्स होते हैं, बिल्डिंग कोड्स होते हैं। वैसे ही हमारे लिए मान के चलिए कि शिप बनाने के लिए इसे लगाकर पोल्यूशन करने तक की स्थिति पर उसको कौन ध्यान रखेगा, तो ये मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशंस हैं। तो काफ़ी ज़्यादा रेगुलेटरी फ्रेमवर्क बनाने की काम कर रहे होते हैं for the shipping. Shipping is the keyword, ठीक है। हालांकि आगे जाके आप environmental, legal matters, technical cooperation, सारी बातें जो है ज्ञान वाली इसके अंतर्गत आती हैं, ठीक है। हेडक्वार्टर्स लंदन यूके में दिखाई देगा, ये स्टेट पीएससी के एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है।
अब ये ऑर्गेनाइजेशन है, तो ये ऑर्गेनाइजेशन के अंदर कमिटीज़ होंगी जो काम करेंगी भैया। अब इसमें एक कमेटी में आज आपको पढ़ाने वाला हूँ मरीन इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन कमेटी। देखो मेन ऊपर कौन है, आईएमओ है अपना, ये ध्यान रखना है ना, मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन है। अब काम करने वाले चाहिए इनको, तो इनने जो कमेटी बनाई उसमें एक कमेटी याद रखना मरीन इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन कमेटी, ठीक है, जो पर्यावरण एटलीस्ट जो मरीन पर्यावरण है, एक तरह से जो जलीय मतलब पर्यावरण है उसका आपको जो है संरक्षण करना है, ठीक है, उसकी एक कमेटी बनी हुई है जो एक्चुअल में इंप्लीमेंट करेंगे चीज़ों को, पहली बात। ऐसे ही इनका जो है एक जिसको आप कह सकते हो सेफ्टी कमेटी भी बनी हुई है, मैरीटाइम सेफ्टी कमेटी। दो कमेटी याद रखना, मैरीटाइम सेफ्टी कमेटी, ठीक है, मैरीटाइम सेफ्टी कमेटी और मरीन इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन कमेटी। अब पहला स्टेटमेंट तो यही तैयार हो गया अपना कि ये दोनों जो हैं ये किसके तहत आते हैं, पहली बात तो अपने को पता होना चाहिए कि ये ये कमेटीज जो है इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन के अंतर्गत आती हैं, पहली बात, ठीक है, याद रखना, मैं बहुत काम की चीज़ दिखा रहा हूँ इसमें। अब हुआ ये था कि एक एनजीओ है क्लीन आर्कटिक अलायंस। अब ये एनजीओ क्या करता है कि आर्कटिक ओशियन से संबंधित जो आर्कटिक का ऊपर पता है अपने को कि पृथ्वी का ये नॉर्थ में आर्कटिक रीजन है और ये पिघल रहा है ग्लोबल वार्मिंग में, तो ये एक तरह से इसी पे काम कर रहा होता है कि इसके साथ जो समस्या आ रही है आर्कटिक ओशन पे उसको देखना, पहचानना। तो इन्होंने ये कहा था अभी जब seventy seventh marine environment protection committee जो बैठी थी ये सब चर्चाओं के लिए लास्ट ईयर, तो आईएमओ का ही है ये पार्ट है ना, ध्यान रखना। तो इसमें क्लीन आर्कटिक अलायंस ने एक मुद्दा उठाया था कि आप जो ब्लैक कार्बन है, जो प्रदूषण फैला रहा है कार्बन, उसके एमिशन को आपको रोकना है। अब ये ब्लैक कार्बन कहाँ से, शिपिंग से जो आ रहा है, देखो इनका सबका कनेक्शन पानी वाला रहेगा है ना, शिपिंग वाला रहेगा। तो शिपिंग से जो भी प्रदूषण हो रहा है उसको कैसे भी हमें अर्जेंट ज़रूरी है कट करने, क्योंकि वही सब आर्कटिक रीजन में जमा होके और फिर ग्लोबल वार्मिंग को जन्म कहीं ना कहीं, मतलब प्रदूषण को जन्म दे रहा है, फिर पिघलने की स्थिति में आ रही है, सब कुछ मेल्ट हो रहा है वो। तो एक तो क्लीन आर्कटिक अलायंस अपने लिए यहाँ पर आ सकता है कि एक एनजीओ है या नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन की तरह है जो किसके लिए काम कर रहा है, इसका जो इन्होंने ब्लैक कार्बन एमिशन पर रोक लगाने का प्रयास किया, ये सब बातें अपने को याद रखना है, ठीक है। अब किस कहाँ बोला ये सब कुछ, तो जो मरीन एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन कमेटी इस बार जहाँ पर बैठी थी सेवेंटी सेवन्थ इनकी जनरली मीटिंग थी। अब ये तो बेसिक हुआ जो सब चीज़ें थी। अब इनका मानना ये था कि इसमें आ, हम कुछ जो है सॉल्यूशन प्रोवाइड करवाएंगे अब कि किस तरह से एयर पोल्यूशन को कम किया जाए, ठीक है। उसके साथ साथ में जो मरीन पॉल्यूशन का एक नॉर्मली हम लोग अभी देखेंगे मारपोल के बारे में मैं बताऊंगा, तो जो प्रोटोकॉल है वो एक तरह से किस तरह से उसमें और थोड़े बदलाव ला सकते हैं, या कभी बदलाव भी लाना है तो किसका रोल है, कौन आएगा बीच में। तो अब इसमें एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से क्या क्या आ सकता है वो प्लीज़ ध्यान रखना। एक तो ये आ सकता है कि मरीन एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन कमेटी किसके अंतर्गत आती है, क्लीन आर्कटिक अलायंस का काम क्या है, ठीक है। आ, उसके बाद में मरीन एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन जो कमेटी है उसका काम क्या है, ऐसा आ सकता है। तो मैंने आपको बताया कि जितने भी इन्वायरमेंटल इश्यूज़ हैं अंडर द मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन, वो सब इसके अंतर्गत संभालने वाले आएंगे। जैसे, अ, ऑयल स्पिल हुआ, कहीं आप बड़े लेवल पे जो है, अ, ऑयल लेकर जा रहे हो, पता भी नहीं है जो है, और फिर कल कोई कुछ स्पिल हो जाए तो बहुत ज़्यादा दिक्कत होगी। सीवेज गार्बेज जो कहाँ से भाई, सीवेज गार्बेज शिप से भी निकलता है, ध्यान रखना, उस पर नज़र रखना, उसके कुछ नियम बनाना, ये सब चीज़ें, ठीक है। मार्पोल ट्रीटी क्या है वो इसी में मैं बता रहा हूँ, जो इसके अंतर्गत कवर होती है। तो मार्पोल को भी हम लोग देखेंगे, मार्पोल क्या है। उसके बाद में जैसे मान लीजिए उदाहरण के तौर पे, अ, शिप राई-, रिसाइकलिंग कराना, कई बार क्या होता है कि नॉर्मली, अ, उदाहरण के तौर पे, अ, जैसे ई वेस्ट का रोल कैसा है कि इस देश से वेस्ट उठाया वहाँ जाके छोड़ दिया, तो कई बार ऐसा ना हो कि यहाँ से वेस्ट जा रहा हो शिप में, दिख कुछ और रहा है बाहर और अंदर कुछ और रखा हो। तो ये सब चीज़ों पे थोड़ा सा ध्यान रखना, ये सब इन, इन्हीं पर प्रोटेक्शन से रिलेटेड आपको समझ में अब बात आ गई होगी। दूसरी बात, मार्पोल क्या है, ये बेसिक क्वेश्चन आ सकता है प्रीलिम्स में। तो ये एक इंटरनेशनल, ये भी एक कन्वेंशन है पर प्रदूषण जो हो रहा है शिप्स के द्वारा, देखो ना सब कुछ इसी में लिखा हुआ है, MARPOL international convention for the prevention of pollution from the ship, ठीक है, marine pollution, MARPOL marine pollution, ऐसे याद कर लो, ठीक है। तो जो भी शिप्स के द्वारा प्रदूषण होता है उस पर कंजर्वेशन या उसका एक तरह से प्रिवेंशन के लिए एक कन्वेंशन बनाया गया है, ठीक है। हालांकि इसमें भी बड़ी स्टोरी है, 73 में शुरू हुआ, फिर 78 फाइनली जाकर लागू जो हुआ वो लगभग लगभग 83 आ गया था। तो ये एक एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है स्टेट में कि ये कब लागू हुआ था। मार्पोल अब समझ में आ गया ना, बेसिक आइडिया होना चाहिए कम से कम कि शिप से निकलने वाला जो प्रदूषण है उसको प्रिवेंट करने की स्थिति में, उसके लिए हमने कन्वेंशन बनाया गया, ठीक है, जिसमें हम ये कोशिश कर रहे होते हैं कि जितना भी हो उतना कम प्रदूषण करे शिप्स। अब प्रदूषण में ऐसा नहीं है कि कुछ वायु प्रदूषण, इसमें सब चीज़ें आ जाती हैं, सीवेज, गार्बेज, हर चीज़ आ जाती है, ठीक है, including the air pollutant, green house gas emission, सब चीज़ें, ठीक है। आ, इसके बाद में यहाँ तक की स्टोरी तो अपने को समझ में आ गई। तो मरीन इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन कमेटी ये आईएमओ को अंतर्गत आएगी, ठीक है। उसके बाद में क्लीन आर्कटिक वाला ही बता दिया। अब मैरीटाइम सेफ्टी कमेटी भी लिख लो। अब मैरीटाइम सेफ्टी कमेटी जो है वो क्या करती है, तो हर चीज़ ये भी आईएमओ के अंतर्गत आएगी जो मैंने आपको बताया। अब सर एक्चुअल में ये है कि ये सिक्योरिटी को लेकर बात कर रही होती है, मतलब जो कि पैसेंजर शिप जो होते हैं, कार्गो शिप्स होते हैं, उसी से संबंधित जितने भी, अ, सेफ्टी कंसर्न है उससे रिलेटेड है। तो इसका ऑब्जेक्टिव भले ही ना पूछे, लेकिन ये ध्यान रखना किसके अंतर्गत आता है, आईएमओ के अंतर्गत आता है। अब मैं ये सब चीज़ें क्यों पढ़ा रहा हूँ, ध्यान रखना। जैसे मान लीजिए उदाहरण के तौर पे, आ, डायरेक्ट ही सवाल आ गया तो हम ये कनेक्ट नहीं कर पाएंगे कि यार ये किस ऑर्गेनाइजेशन के तहत आता है। समझ में तो आ रहा है कि सेफ्टी से संबंधित ये सब कुछ संभाल रहा है। सेफ्टी में इसके अंतर्गत भी एक सोलास कन्वेंशन है। अब ये बहुत कम पढ़ते हैं आप किसी किताबों में, और ये जिस दिन आ जाएगा उस दिन उसके बाद से किताबों में मिलेगा। पर सोलास कन्वेंशन एक लाइन में पढ़ के रखिए कि इसी कमेटी के अंतर्गत सोलास कन्वेंशन भी जो है अपडेट किया जाता है। अब ये सोलास कन्वेंशन क्या है, तो international convention for the safety of life at the sea. Safety of life, safety of life, safety of life का मतलब क्या कि यदि आपका जहाज भी बन रहा है वो कितना सेफ्टी है। जैसे कार भी आज बनती है, अभी आपने देखा होगा कि इतने एयरबैग्स होने चाहिए कार में, ठीक है, इतना सेफ्टी रेटिंग होनी चाहिए। तो भाई शिप का भी तो अपना खुद का जो है, क्योंकि पैसेंजर शिप है मान लो, ठीक है, या कार्गो शिप है, तो उसकी खुद की भी तो सेफ्टी चाहिए। जी हाँ, उसका में क्या इक्विपमेंट्स आप यूज़ कर रहे हैं, उसका क्या ऑपरेशन है, ठीक है, उसके क्या कोड्स हैं, किस लेवल पे काम हो रहा है, ठीक है। तो ये सब चीज़ों को ध्यान देने के लिए ये कन्वेंशन बनाया गया था। Safety of life at the sea is an international maritime treaty that sets minimum safety standards in the construction, equipment and operation of merchant ships. जो भी कोई जहाज बना भी रहे हैं हम लोग कर रहे हैं उसके ऑपरेशन में, तो क्या-क्या सेफ्टीज़ होनी चाहिए, इसके प्रॉपर, अ, मतलब अलग-अलग, अ, एक तरह से आर्टिकल्स हैं उसके तहत उनकी कंडीशंस हैं, उसमें जाने की ज़रूरत नहीं है हमें। लेकिन एटलीस्ट हमें जो स्टैंडर्ड्स हैं उसको मेंटेन करके कि कौन सा शिप बनेगा, कैसे बनेगा, क्या सेफ्टी दे रहा है वो, सेफ्टी हर सेंस में, ठीक है। तो ये सोलह शब्दों को याद कर लेना कि इसका संबंध safety of life at the seas है, मतलब इनडायरेक्टली, अ, सेफ्टी कमेटी से संबंधित है जो कि आईएमओ में चला जाएगा। और ये मारपोल हो गया, और ये प्रोटेक्शन कमेटी हो गया, और ये तो बहुत सिंपल सी चीज़ है, आईएमओ को मैं एक प्रोटेक्शन कमेटी याद रखेंगे आप, जी हाँ, मतलब इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन कमेटी और एक सेफ्टी कमेटी। सेफ्टी कमेटी को आप आगे जैसे ही ले जाओगे तो इसका जनरली जो मैंने आपको ये सेफ्टी से रिलेटेड जो कन्वेंशन बताया था सोलाज वाला, वो आ जाएगा, है ना। इसमें हम सोलाज लिख सकते हैं, और इधर हम जैसे ही आएंगे तो इसमें मारपोल को ले जा सकते हो आप, marine pollution from the ships. तो ऐसे दो कन्वेंशन आप याद रख सकते हैं, ठीक है। तो ये लेसन बहुत काम का मैं बता रहा हूँ, जो जो जहाँ जहाँ काम की चीज़ें लगें सब लोग नोट डाउन कर लेना। अब अगले महीने हम लोग इसमें, अ, नेक्स्ट मंथ में जो भी काम की चीज़ें होंगी और भी मैं आपको बताते रहूँगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, शेयर कर लेना, and thank you so much. मेरा पढ़ाना आपको समझ में आता है तो you can use the code SGYTLIVE, इस कोड का इस्तेमाल कर सकते हैं Unacademy के सारे Subscriptions के लिए। सारी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। और ये 30th April के पहले आप लोग जो है इस बैच में एनरोल कर सकते हैं, जहाँ पर आपको guidance session भी अवेलेबल होंगे 18 month या उससे ज़्यादा Subscriptions में Iconic के लिए। Thank you so much.